वित्त मंत्री ने पेश किया था, उसमें इस मोटे अनाज के लिए श्री अन्न शब्द का प्रयोग किया गया पहली बार और उसे श्री अन्न कहकर संबोधित किया गया। और हम सभी जानते हैं कि वैश्विक स्तर पर अगर ये सम्मेलन भारत में हो रहा है तो इसके कुछ मायने हैं और इन मायनों को आपको समझने की ज़रूरत है, क्योंकि भारत अगर वैश्विक स्तर पर देखा जाए तो भारत श्री millets, श्री अन्न का ग्लोबल millets, जो millets है मोटे अनाज, उसका एक वैश्विक उत्पादक है पूरे वैश्विक स्तर पर। और हमारे देश के कई राज्यों में इसका, इसकी खेती होती है, इसका उत्पादन किया जाता है। कहीं ना कहीं पूरे विश्व को एक चेन, फूड सप्लाई चेन में भारत किस तरह के अपने रोल प्ले कर सकता है, खासकर मोटे अनाज के क्षेत्र में, उसको लेकर बातचीत की जाएगी। ऐसे में न सिर्फ खाद्यान्न संकट और खाद्यान्न संकट की वजह से जो कुपोषण है उससे भी वहाँ की जनसंख्या कुपोषित है। वहाँ की जनसंख्या, अगर मैं अफ्रीकी, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट की बात करूँ, वहाँ पे भारत एक बहुत मेजर कंट्री के तौर पर अपने आप को स्थापित कर सकता है। इस दिशा में भी हम कह रहे हैं कि एक ग्लोबल ये जो सम्मेलन आज होने जा रहा है ये बहुत ही अहम रोल प्ले करेगा। इसमें बहुत सारे देशों के जो कृषि वैज्ञानिक हैं वो भी आज इस कार्यक्रम में शामिल होने जा रहे हैं। साथ ही साथ बहुत सारे देशों के।
बहुत आभार माननीय प्रधानमंत्री महोदय का। देवी सज्जनों, अंतर्राष्ट्रीय मिलेट वर्ष के उत्सव के उपलक्ष्य में पचहत्तर रुपए का एक विशेष स्मारक सिक्का भी तैयार किया गया है। ये आजादी का अमृत काल मनाने की दिशा में एक कदम है।
बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं।